गुड मॉनिंग बच्चो सूप्रभात मेरे प्यारे बच्चो कैसे हो आप सभी आशा है आप स्वस्थ होंगे सुरक्षित होंगे और खुश होंगे आप सभी अपने घर में तो बच्चो आज हम हिंदी में में दुबारा से हम धोराई कारे करते हैं जो हमने कल आपको ठ शब्द करवाया था उसका तो बच्चो ये है हमारा ठ आपने अच्छा लिखा ठ लेकिन थोड़ी से एक बार और हम इसकी दुबारा से प्रैक्टिस करते हैं ये ठ है ठ से ठंड ठ से ठंड ठ से ठंड ठ से ठंड था से थंडाई तो बच्चों मैंने थंडाई के बारे में बताया था थंडाई में बहुत सारे ड्राइफ रूट्स होते हैं और केसर होता है इसमें दूध होता है और मतलब बहुत से इसमें इतनी सारी चीजे मीठा होता है ये थंडी होने के बाद बहुत टेस्टी लगता है हलकी फलकी काली मिर्च भी होती है इसमें थसे थंडाई थसे ठपा थसे ठपा जिसे हम क्या कहते हैं स्टाम थसे ठपा थसे ठेला थसे ठेला थसे ठहा के मार के हसना हाँ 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 करके ऐसे ठहा के मार के हसते हैं न थसे ठपा थसे ठग ठग कौन होता है बच्चा जो धोके से हमारे पैसे या हम से धोके से हमारी कोई चीज ले लेता है उसको क्या कहते है ठग ठ से ठ ठेरा, ठ से ठ ठेरा, सो बचो ये है ठ, अब देखो बचो आप क्या कर रहे हैं, वर्क कर तो अच्छा रहे हैं, लेकिन मैं क्या चाहती हूँ, आप कैसा वर्क करें, आप ऐसा वर्क करें, देखो एक पेश पे हमने यहार ठ से ठेला बनाया हुआ है, और दूसरे पेश पे हमने ठर लिखा हुआ है और एक एक लाइन लीव करके लिखना है आपको ठर इतना सुंदर पिचर इतनी बड़ी होनी चाहिए आपके चितर इतने बड़े होने चाहिए खुद आपने चितर पे रंग भरने है और ठर लिखना है ये है हमारा ठर से ठेला और ये है हमारा ठर से ठपप ठप ठप से ठपप तो एक जगे हमने पिचर बनाई हुए बड़ी पिचर बनानी है आपको, बिल्कुल बड़ी, फुल पेच पे आनी चाहिए पिचर और दूसरे पेच पे आपको Lिखना है, क्या लिखना है ठँ अब इसी के साथ-साथ आप एक और अभ्यास करिए दोराई कारे में जो है त, तो अब मैं आपको बताती हूँ थ और त कैसे लिखना है सो बच्चों देखो आपने यहां पहले सो सबसे पहले राइट डेट रोज डालनी है आपको क्योंकि जब आपके स्कूल्स ओपन हो जाएंगे तब हमें वो वर्क चेक भी करना है कि आपने छुटियों में कैसा वर्क किया यहां क्लास वर्क ठीक है और अब हमने क्या बनाना है ठर से ठपा और ठर से टमाटर यह आपके दो धुराई कारे हैं आप चाहिए यहां ठर लिख दिया और तर लिख दिया और इसके इस साइड राइट साइड इस साइड वाले पेज पे आपको टर से टमाटर और ठर से ठपा बनाना है तो चित्र तो आप बना लोगे तो ऐसे लिखना है आपको देखो लाला जी की छट लाला जी की छोटी सी गर्दन और लाला जी पेट ठीक है बचो लाला जी की चट गर्दन मोटा पेट लाला जी की चट गर्दन फुलावा पेट तो आपको ऐसे कारे करना है और हमेशा डॉट्स पर कारे करना है आपको डॉट्स लगाने है और उसके बाद आपको एक लाइन लीव करनी है डॉट्स लगाने है और सुंद सुन्दर कारे करना है यह आपका ठर और ठर ठीक है बच्चो चलो बाई बच्चो टेक क्यर टाइम पे वर्क सेंड करना है और आपके जो वर्क टाइमिंग्स है वो 3 पी एम टू 4 पी एम है उस तरह आपको वर्क सेंड करना है और इविनिंग में आपका टाइम है 7 तू 8 पी एम के बाद कोई भी वर्क सेंड नहीं करेगा और 4 पी एम के बाद कोई भी वर्क सेंड नहीं करेगा जिसने भी 8 पी एम के बाद वर्क सेंड किया उसका वर्क चेक नहीं होगा ओके बच्चो बाई बच्चो टेक कियर